हम दोनों के बिच में कुछ भी ठीक नहीं है मेरे दिल का इसी बंद पड़ा है आपकी बाते सुन रहे थी दीदी मैं राजीर से लड़ जगड कर कैनेडा से यहां आई है मोहित, मेरा बोईस रेंग झाल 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 कुछ दुम लोग क्या करें हूँ क्या करें हूँ चौर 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 पकड़ा हूँ चौर हमारे दोनों बड़े बिटे कैनाडा में सेठ होगे जी बड़ी बहु कुछ बहने पहले कैनाडा में चलीगी और वहाँ अपना घर संबल रहे हैं हर चोटी बहु शिका कहती है कि हमें चोड़ कर कहीं नहीं जाएगी यही रहकर हमारी सेवा करना चाहती है आज की जमाने में इतनी गुनी और संस्कारिब हो बिलती है कहीं सच कहो तो हमारे बहुए बेटे से कम नहीं है अच्छानक अच्छानक अच्छा वेंजी आप चलीए मैं आपको शाम को मिलती हूं अरे वनामी का देदी आप यहां मेरा मतलब कैनेडा से अच्छानक क्यासे आना हुआ क्या हो बड़ी माँ सब ठीक है ना कुछ ठीक नहीं है मम्मी जी जबसे मैं कैनेडा गई हूं जीना ही भूल गई थी दम घुट नहीं लगा था मेरा माँ लेकिन ऐसा क्या हो गया वाँ मेरी तो राजीव से हर रोद दूसरे तिसरे दीन तो बात होती रहती है वो तो कहता है कि सब ठीक है नहीं मम्मी जी राजीव आप से जुड बोलते है हम दोनों के बिच में कुछ भी ठीक नहीं है जब से मैं कहने डगई हूँ हमारी बिच में छोटी चोटी बातों पे जगड़े होते डेली और आजकल तो राजीव जी ने मुझे पे हाथ भी उठाना स्टार्ट कर दिया था कैसे ही सुपरदाश करती इसलिए मैं किसी को बिना बताया है इंडिया आ गई मुझे तो विश्वास ही ने हो रहा है कि राजी तुम पर हात उठा सकता है सही कैरी है मम्मी जी विश्वास तो मुझे भी नहीं हो रहा राजी भाया इतने भोले और ये सब दुक्रिण आप लोगों को मेरे आंसो मेरा दर्ड जूटा लग रहे नहीं देदेग? नहीं नहीं बेटा, ऐसी बात नहीं है. तुम परिशान मत होना, सब ठीक हो जाएगा. लंबे सफर सायो, जा के अपने कमरे में आराम करो. आये देदेगा. आप रोहिये मा दिदी, वो कहा बत सुनी थी, कि दूर के ढोल सुहाने होते हैं. और आपके साथ बहुत गलत हुआ दिदी, इन मर्दों का ना कुछ ठीक नहीं होता. सच बता हूँ, इसलिए तो मैंने अपनी पती के सथ क्या नड़ा नहीं गई. है, मैं आपके लिए ना बड़ी अचारी बना के लेके आते हूँ. और आप रोहिये मत, शाम को आके बहुर सारी बाते करेंगे. ठीक है, और मुझे मंदीर भी जाना है. चलो, दाया? रजीर बेटा, यह बात ठीक नहीं है. क्या जरूरती भाव से डड़ाई जगड़ा करने की? कोई अपनी पत्ती पर हाथ उठाता है क्या? क्या यहीं संस कर दी हमने तुझे? मुझे नहीं पता, मा, कि आनामी का ऐसा क्यों बोल रही है. वो जब से कैनेड़ा आई थी, छोटी-छोटी बातों पर मुझ से लड़ा करती थी. और बला मैं उसके उपर हाथ क्यों उठाऊंगा? अपने थान रखना हूँ. बाए. मा, अहे शालू, ठो आगे? किसी? इतनी जल्दी आगे? हम? ससराल में दील नहीं लगता है, तो आगे न अपने मा के पास रहने? चला अच्छा हो, मा को भी आरा मिलेगा. अरे मा, ये सब छोड़ो. मैंने सुना अनामिका भावी कैनेड़ा से वापस आ गए. आखिर चक्कर क्या है? कुछ ने बेटा. बस पत्ती पत्ने के पीश जगड़ा हो गया. तो यहां आगे. कुछ दिन बाद यहां रहेगे. अगर मुड़ अच्छा होगा, तो वापी चली जाएगी कैनेड़ा. ये अनामिका भावी है किदर? कहीं दिखाई नहीं दे रही है. मतला बितनी दूर से उनकी नदद उनसे मिलने आई है. आवाज सुनते तो मिलने आना चाहिए न? बिटावा अपनी कमरे में आराम कर रही है. इतना लंबा सफर करने के पाद ठकान तो होई जाती है न? अच्छा. और शिखा भावी भी खहीं दखाईनी दे रही है? वो मंदिर गई है. मंदिर? वैसे ये रोज-रोज बेवक्त मंदिर जाने का क्या चक्कर है मा? रोज-रोज मंदिर जाने के बहाने बना करना बोर होगी हूँ. सोच रही हूँ कोई नया बहाना बना लो? अच्छा. एक काम करो, अपनी सास से कहूँ कि मैं अपने बॉइप्रेंट से मिलने जा रही हूँ. हाँ, ये सही रहेगा. अच्छा. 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 एड़ से बहुते हैं. अच्छा. अरे कौन हो बई? क्या का में? एस ही मेकानिक हूँ. फोन आया था मुझे माडम का के इस ही नहीं चल रहा है. कौन माडम? नाम भाम पता है माडम का? इन्हें मैंने बुलाया. अरे अमेका भाभी? कैसी यहाँ? मैं तो ठीक हूँ. तुम कैसी हो? मुझे जैसे ही पता चला ना? क्या आप कैनेडा से वापस आगई? मैं तुरंत आपसे मिलने आ गए. और मैं कैनेडा से कोई मैडल जीत के नहीं आई हूँ. जो तुम इतना खुश हो रही हो. ममी जी, वो मेरी कमरे का इसी है ना? चल नहीं रहा है. तो मैंने इनको ठीक करने बुलाया है. हाँ हाँ बेटा, बना वालो. काफी दिन से बंद भी पड़ी थी. गंदगी भी जम गए होगी. जो बेटा, बना वालो. इस घर की बहुए अपनी नानत की इज़त भी नहीं करती. इतनी दूर से आई हूं मिलने, उपर से ठीक से मिली भी नहीं. और टेड़ा मू बना के चली गए. तू भी ना, शालू. छोटी-छोटी बातों का बत्ता गण बरांती रहती हूं. चल जा रसोई में. दो कब चाय परा के लिए. चाहू? तुम नहीं आती न? मैं चला आता कैनाडा. अच्छा जी. और तुम्हें पता है? तुम्हारे पास आने के लिए. जान बुझ के अपने पती से जगड़ा करती थी. इतने नाटक करने पड़े मुझे यहां आने के लिए. लेकिन मज़े एक चीज समझ में नहीं आई. हम तो बाहर भी मिल सकते थे. अगर तुम्हारी सास को यह पता चला कि मैं कोई AC मेकानिक वे नहीं हूँ तो? तो क्या हुआ? पता चल जाने तो? मेरा काम आसान हो जाएगा. और वैसे भी मैं तुम्हें जब से जानती हूँ जब मेरी शादी नहीं थी. और मुझे ना तुमसे मिल के लिए ना किसी से डर नहीं लगता. पर तुम ना? अभी ये बाते बन सिर्फ प्यार होगा. झाल झाल सुब्ह सी शाम हो गई मा अभी तक ना शिखा भावी मंदिर से घर आई है और ना ही अनामिका भावी का एसी ठीक हुआ मुझा इतना शांत मत बैठो मा मुझे तुनों ताल में कुछ काला लग रहा है चलो अनामिका भाबी के कमरे में जा के देखते हैं ग्यावरे, चलो, मा? जो कि अअगा च्पेश्ट, मैडम जी अगाल, मा? अच्छा, मम्मी जी, मैं फ्रेश हो क्या आती हूँ माँ, मंदिर को हम लोग भी जाते हैं, इतना समय थोड़ी लगता है पूजा पाट करने में, शाम के साथ बज़ रहें और अब तक शिखा भावी का कोई अता पता नहीं इतने मन से याद करेंगी, तो मैं आ ही जाओंगी ना दीदी जी अरे छुटी वो, इतना समय लग लगया, हम कबसे तुम्हारे इंतजार कर रहे थे वो क्या है ना मम्मी जी, आज मंदिर में बहुत भीड थी उपसे कोई गाड़ी भी नहीं मिल रही थी, बहुत मुश्किल से एक ही रिक्षा मिली, उसी उसे आई हूँ अच्छा भावी आज तो कोई तीच त्योहर भी नहीं, फिर मंदिर में काही की भीड इस सब बाते ना बात में करना, छोटी वो, रसे में जाके खाना मनाने अनामीका भी बहुत दूर से आई है, उसे भी भूक लगे होगी, जा बीटा जी मम्मी जी वेसे शाल्यू देदी, आपको भी तो अपने सस्राल जाके खाना बनाना होगा ना? मेरी रिक्षा बाहर खड़ी है, आप जाईए, ली तो देर हो जाएगी छोटी वो, ठीक केरी, तुभी यहांसे चली जाओ ची क्या अगर ठीक समय पे हमें पता नहीं लगता, कि हमारे कमरे में कोई आ रहा है तुम्हें पता है, हम कितनी बड़ी प्रॉब्लम में फस जाते हैं? जिस तरह से तुम्हारी सास और ननन अचानक से कमरे में आई थी ना? मुझे तु ऐसा लग रहा था, वो यही देखने आई थी कि कमरे में आकर चल के आ रहा है खेर चड़ो, अचा सुनो, तुम्हारे आने की खुशी में एक पार्टी रखिये का आना ज़रूर, ओके? ठीक है, अभी हम कल मिलते हैं, ओकी? बाइ गुद नाइट तुम, मेरे पीछे खड़ी हो कि तुम क्या सुन रहे थी? आपकी बाते सुन रहे थी, दीदी वैसे आप फोन पर बोल रहे थी कुछ गड़बढ हो जाती? कैसी गड़बढ दीदी? तुम ना अपने काम से काम रखा करो, दूसरों के काम में ना टांग मत अड़ाया करो ठीक है? गुद नाइट मम्मी, क्या हो रहा है? अनामे का भाबी और शिखा भाबी कहीं दिखाई नहीं दे रहे होंगे कहीं अरे बड़ी भू, कहीं भाब जा रही हूँ? हाँ मम्मी जी, मार्केट जा रही हूँ, थोड़ी दिर में आ जाओंगी अरे भाबी, ऐसे कबड़े पहन के मार्केट कॉन जाता है? मैं तो हमेशे ऐसे ही जाती हूँ, हाँ आपका पता नहीं वैसे भी आपकी मार्केटिंग तो सरुजनी नगर से हो जाती है, तो वहाँ आपको सद्ध की जाने की ज़रूद नहीं पड़ती है अरे छोड़ो बहु, क्या बाते कर रहे हूँ इसकी तोड़ा आदत है इदर उदर बाते करने की अचा बहु, कल राज्यू का फोन आय था वो कह रहा था कि उसे कॉल किया था और तुमने उठाया है नहीं ममी जी, जब उनका फोन आय था ना मैं सो रही थी, फोन यो ठाप आई अब मैं मार्केट जा के आजओ, आके बात कर लेती हूँ राज्यू जी से, ठीक है क्या मा, आप कभी मेरा सपोर्ट नहीं करती हो, और ठीकी तो कह रही थी मैं एसे कपड़े पेंड के मार्केट नहीं, टिसको जाते है जिरकने अब ममी जी, मैं प्रबचन सुनने जा रही हूँ, शाम तक आ जाओंगी आरे, वहाँ भी रोकी है, ममी, हम भी चलते है ना प्रबचन सुनने, चले वह क्या है ना शालू दी, प्रबचन यहां से काफी दूर है, वह भी खुले आस्मान के नीचे आप और ममी जी क्यों फरेशान हो रही है, मैं जा रही हूँ ना प्रबचन की डीबीडी ले आओंगी, घर पे बैटके सुन ले ना चलो, मैं चलते हूँ, ठीक है घोर कल्योग है ममी, घोर कल्योग यह शिखा और अनामिका भावी अकेले-अकेले निकल गए कुछ तो गड़ बड़ है शालू, तो आजकल ला बहुत सिरियल देखने लगी बेवज़े मेरे बहुं परशक करती रहती है चलो, अंदर आँ मेरे सर बे बाम लगा दे बहुत सरदद हो रहा है, हाँ देदी, मैं अपने लिए कुछ ड्रेसेश चूज की थी जरा देख के बताना, कौन से मुछ पर अच्छे लगेंगे क्या हो देदी? आपके चेरे का रंग की उड़ गया ओ, सॉरी गल्ती से ये वाली फोटो निकल गई वैसे आपका बॉइफ्रेंड का भी स्मार्ट है वो क्या है न देदी? आज मैं बहार गई थी आप दुनों को साथ में देखा तो सुचाए कि फोटो ले लूँ डरिये मत दिदी मैं ये बात किसी से नहीं बताऊंगी मम्मी जिसे भी नहीं ऐसे पिंक ज्रेस में तुम भी अच्छी लग रही थी कहो तो फोटो दिखाऊं तुम्हे एच्ट्री क्वालिटी वाली थी कहो तो मम्मी जी को वाटसप कर दो थाकि मम्मी जी को भी तो पता चले उनकी छोटी भव, पूजा पाठ और परवचन सुनने के भाने क्या गुल खिला रही है फिर सोचां सबकी अपनी अपनी लाइफ है एश करो क्यों देरानी जी सही कहा ना अरे मैं तो मजाग कर रही थी दी जब हमें एक दूसरे कराल पता चली गया है क्यों ना इस रिस्ते का हम दोस्ती में बदल दे हम मम्मी जी ना नीद की दवाले के सो रही है तभी कोई टेंशन देए तो फिर देर किस बात कि शलो राते रंगलीन करते है चलो झालो झाल झाल शीखा, मज़ा आए ना? बहुत मज़ा आया दिदी कर पे बुलाने का इडिया आपका अचो था कैसा रा मेरा प्लाण? बहुत अचा अचा तो अब हम लोग चलता है कल मिलते हैं चिक है इत्ती राद गएं तुम दोनों यहा क्या कर रहे हो? ममी जी वो जब से मैं कैनेडा से आई हूँ ना? तो मेरे स्टमक में प्राबलम हो रहा है तो मुझे सारी राद बर नींद नहीं आती है तो मैं न शिखा को लेके लॉन में घुमने गई थे अब ही हम लोग आए है हमारे घर में कोई आदमी आता जाता नहीं है फेर ही मर्द कर रॉमल यहा कैसे है? किसका ही है? आरे मम्मी जी यह रॉमल तो हमारा ही है वो क्या है ना? जब से प्रवच्चन सुनके आई हूँ तब से सर्दी होगी है अब मेरे ही हाथ से किर क्या होगा मेरा ही है लेकिन ममी जी इस टाइम पर आप यहां क्या कर रही है? दरसल बेटा जिन नेन ने आ रहे थी है और मैं नेन की दवाई खाना भूल गए तो आग खुल गए दवाई लेने के लिए मैं यहां पानी लेना है थी मारी जाए जाए ममी गजब हो गया ममी गजब हो गया क्या हो शालूप? इतनी भागती हो क्यो आई सब ठीक है न? कुछ ठीक नहीं है मा कुछ ठीक नहीं है आपकी वो दो लाडली बहुएं इस खांदान का मूँ काला कर रही है क्या हो आप? आज मैंने शिखा भावी और अनामे का भावी को मौल में दो पराए मर्दों के साब देखा और और वो दोनों उन दोनों से ऐसे चिपकरी थी जैसे जैसे की क्या? जैसे की उनका चक्कर चल रहा हो मा गर्ल्फ्रेंड बॉइफ्रेंड मा क्या बोल रही हुए? मा मैं जानती हूँ आपको मेरी बात पर भरोसा नहीं होगा पर आपकी कसम मा जूट नहीं बोल रही क्या हुआ मम्मी जी? आप हमें ऐसे क्यों देख रही हैं? तुम दोनों मॉल में किसके साथ गुम रहे थे? ये आप क्या पूछ रही है मम्मी जी? मेर अनामी का देदी तो शॉपिंग करने गए थे और फिर चूट मत बोलिये शिखा भाबी मैंने आप दोनों को मॉल में उन दूप पराए मर्दों के साथ देखा है मेरे पीट पीछे इतना सब कुछ चल रहा है इस घर में और मुझे पता है मेरी क्या रिष्टा है तुम लोगों का उन मर्दों के साथ? बोलो बॉइफ्रेंड हम दोनों के बॉइफ्रेंड रहूं विवेक नाम है उसका इसको में कई सालों से जानती हूँ विवेक के पास जॉब नहीं थी तो मेरे माबापने आपके बेटे से मेरी शादी कर दे और शादी करने के बाद भी आज भी हमारा प्यार चल रहा है और ऐसे ही चलता रहेगा अपने प्यार के लिए मैं राजीर से लड़ जगड कर कैनेड़ से यहां आए हूँ मोहित मेरा बॉइफ्रेंड हम काफी टाइम से एक रिलेशन्शिप में हैं और ये बार आपके बेटे विनोथ को भी पता है क्या हुआ मम्मी जी? वो क्या है ना? शादी के बाद मुझे पता चला कि आपका बेटा शारीडी डूप से कमजोर है चौकियवद मम्मी जी जब आपके बेटे में इतनी कमी थी तो आपने मैरे उसे अशारीडी करके मेरे जिंदगी क्यों बरबाद कर दी? वो तो अच्छा हुआ, मोहित मेरे जिंदगी में आया वैसे विनोथ का ही दोस्त है वो जब से मेरी जिन्देगी में आया है ना, खुशियों से भरती है और हां, ये बात जब आपके बेटी को पता चली ना, वो मुझ छुपा कर यहां से क्यानड़ा भाग गया अपने बड़े भाई के पास देखो, तुम दोनों ना मेरी इस घर की इज़त हो अगर तुम लोगोंने ये सब करना नहीं छोड़ा ना, तो अच्छा नहीं होगा भोल देती हो मम्मी जी, आपना मेरी बात कान खोल के सुन लीजिए अगर आपने हम दोनों को रोकने की कोशिस की और हम दोनों के बारे में अगर किसी को भी बताया है ना तो हम दोनों ना आपके परिवार को बदनाम कर देंगे और आपके घर की जो ये इज़त है ना ये सारी की सारी मट्टी में मिल जाएगी समझ गया? और हाँ आप भी कान खोल के सुन लिजिए शारुदीदी अगर आज के बाद आपने जासूसी करने की कोशिश की तो मैं आपके ससुराल में फोन करके बोल दूँगी कैसे यहां पे आप आके आपने ससुराल और पती के बारे में बुराई करती है हमारा छोड़िये आपका घर पहले तूट जाएगा मा जाचती हूँ बेटा चोकुछ भी छोटी बहुर बड़ी बहुने का है उसके बारे में हमें विनोद और राजी से बात करनी होगी नहीं तो यह घर तूट जाएगा हम बर्बाद ही जाएगे राजी बेटा मुझे तुम्हें और विनोद से एक ज़रूरी बात करनी है बेटा में बात में बात करती हूँ कौनो आपलो फ्रेंड आई मीन बॉइफ्रेंड नमस्ते आटी जी तुम लोगों की हाँ आने की हिंपत के से हुई चले जो यह से निकलो जाओ शांत हो जाएगे मम्मी जी जब आपको सच्चा ही पता चले गई है फिर छुप छुप कर क्यों मिलना अब तो इन दोनों का अना जना लगा रहेगा चले मम्मी जी सब लोग साथ में बैठके खाना खाते हैं अब हमारी खुशी में आप भी खुश रहिए और अब इसी में आपकी भी भलाई है देखो तुम लोग ना ये ठीक नहीं कर रहे हूँ ये सब पाप है और ये पाप मैं इस घर में होने ने दूरी समझे? तुम जाँ झाल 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 जो कुछ भी हो रहा है ठीक नहीं हो रहा है मुझे कुछ कर रहा होगा झाल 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 शालू बेटा शीखा और अनमिका को रोक रहा होगा बात हज से ज्यादा निकल चुकी ही अगर इन दोनों के बीच में मैंने कुछ बोला न मा तो ये तोनों चुड़े ले न मेरा घर बरबाद कर दी नहीं बेटा ऐसे नोबत तभी नहीं आएगी अच्छे तो एक काम कर तो इस समय यहां आ सकती है वो क्या है न मा आजकल न दिल्ली में बहुत चोरी और डकेती की घटनाएं हो रही है तो इतने दिन के लिए न घर छोड़के आना थोड़ा मुश्किल है अब आप भी न सोने से पहले खिड़की और दर्वाजे ठीक से बंद करके सो देए ची के माँ? ची के बेलो झाल आप है कर निनक क्या देए क्या देयो क्या करे युँ जए जव जाओ ए जुद्धर जेक्टा जारा जव जव दो अ उनके ज़ल दी आओ जा जार जो इसका अनके जल्दी आओ ममीजी कर दो कर दो कर दो क्ंच कर यी कर दो कर दो webags माम बाइजी माम बाइजी आप बॉडिगा पंच नामा करो और जा कर पोस्स मॉटम के पेज़तो ह। यस मादबु मम्मी जी की आवाज सुनकर जैसे हम उनके कमरे में गें चोर ने थोड़े से उनके सर पे वार कर दिया और जब हमने उने रोकने के कोशिश के तो दूसरे चोर ने हम पे रोड से वार कर दिया और हम बेहोश होगे जब होश आया तो मम्मी जी अजकल दिल्ली में चोरी के साथ साथ कतल की बारदा थे बहुत बढ़ गई हैं आप चिंता ना कीजिए हम पूरी कोशिश करेंगे उन चोरों को जल से जल पकड़ने की मैंने राजीव और विनोध दोनों को फोन करके सब कुछ बता दिया उन्हें इंडिया आने में तीन-चार दिन लग जाएंगे तुम यहां क्या कर रही हो? तुम्हारी हिम्मत कैसे भी यहां आने की? निकल जाओ! तुम दोनों को सजा दिलाए बिना मैं कैसे जा सकती? इंस्पेक्टर साथ! इंस्पेक्टर साथ! मेरी मा की हत्या चोरों ने नहीं! इन दोनों ने मिलके की है! तुम्हारा दिमाग खराब है? क्या बखवास कर रही है दूँ? इंस्पेक्टर सर, ये ननन कम, दुश्मन जादा है! प्रॉपर्टी और पैसो के लिए न, हम दोनों के पिछे हमेशा पड़ी रहे हैं! रामा बंद करो अपना! पुलिस को सारी सच्चा ही पता है! मुझे कर रात मा का फोन आया था और उन्होंने मुझे सब कुछ बता दिया! उन्होंने मुझे बताया कि शालो हमारे हाथ में एक ऐसा सबूत आया है, अब अनामिक और शीका के आयाशिया काता हो जाएगी! और उन दोनों को घर से निकलने किसे कोई नहीं रूख सकते हैं! अच्छा, यह होगा कि आप दोनों अपना जुर्म कबूल कर लें! इस्पेक्टर साब, यह जूट बोल रही है, मंगर्ण कहानी से आपका समय बरबाद कर रही है! अच्छा, हवल्दार! शालू जी के बयान के आधार पर हमने आपकी कॉल डीटेल्स खंगा ली और हम इन तक पहुंचे हैं! यह दोनों तो अपना जुम कबूल कर चुके हैं, बहतरी इसी में है कि आप भी अपना जुम कबूल कर लें! वरना पुलिस स्टेशन जाकर मौकान नहीं मिलेगा! मम्मी जी ने कल रात को बताया कि उनको कोई सबूत मिल गया है! अब बेकार में मम्मी जी इतनी महनत कर रहे हैं, आप दोनों को नहीं रोग पाएंगे! जितना हसना है ना, हसले तुम दोनों! पर एक बाद याद रखने, ऐसा सबूत हात लगा है कि तुम दोनों का बचना भी मश्किल हो जाएगा! कल में पुलिस में जाओंगे और तुम दोनों के खिला केस दरज करूंगे! और तुम दोनों को मेरे बेटे के जिन्दगी से और मेरे घर से हमें शा के लिए दूर करूंगे! बस मुझे कल सुबह का इंतिजार है! सबूत? कुछ से सबूत! हमें नहीं पता था कि वो सबूत क्या है! बस पुलिस के हाथ लगने से पहले हमें मिटाना था! फिर हम विवेक और मुहित को घर पे बुला रे! और फिर बुडिया का कॉन्फिडेंस देख के हम दोनों भी घबरा गए थे! अभी कैसे भी करके हमें सारे सबूत मिटाने होंगे! नहीं तो हम सब तकलिफ में पढ़ जाएंगे! लेकिन हम लोग कर भी क्या सकते हैं? तुम दोनों क्यों घबरा रहे हो? किसी को कुछ पता भी नहीं चलेगा! मेरे पास एक सॉलिड प्लान है! मम्मी जी के सोने के बाद उनके रूम की खिड़की की कुंटी मैंने धीली छोड़ दी थी! ठाकि मोहित और विवेक अंदर आ सके! मम्मी जी के खतम होती ही! हमने उनका फोन चेक करना शुरू किया! झाल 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 क्थून झाल अरेस्ट अरेस्ट कर दो कर दो दो पूल करनेगे तो डिवास लेके अलग हो जाती है कम से कब मेरी माँ तो संदा हो ले चलो कर दो